सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 22 फरवरी यानी कि बुधवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे निफ्टी बैंकनिफ्टी का, ताकि हमको कल के लिए क्रूशियल लेवल पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। हिट the like button दोस्तों, जिन लोगों को याद है मैंने आ, आ, कल क्लियरली बोला था कि कल स्टॉप लॉस हंटिंग मार्केट, आज स्टॉप लॉस हंटिंग मार्केट होने वाली है, एक रेंज में फंस सकती है क्योंकि ऊपर सेलिंग एरिया है दो सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट नीचे बाइंग एरिया है, साइकोलॉजिकल लेवल है। और जिस जिसको दोस्तों याद है जब हमने ये रेड ये डॉट डॉट वाली लाइन लगाई थी, किस किस को याद है, क्योंकि मैंने आपको कल क्लियरली ये बोला था कि कल के लिए हमारा, परसों हमारा ये इंपॉर्टेंट लेवल था और आज हमारा ये इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। मैंने आपको ये डॉट डॉट लाइन कल लगा के और मैंने छोड़ दिया था कि आप इसको मार्क कर सकते हो। और अगर आप देखोगे तो दोस्तों मार्केट यहाँ पे ओपन होके बिल्कुल हमारी लाइन को टच करके फिर से नीचे और इस जोन के अंदर घूमती रही। और जहां तक बात है चालीस हज़ार पाँच सौ साइकोलॉजिकल लेवल है, ऑप्शन चैन भी दिखाई थी कि यहाँ तक आ सकती है और यहाँ से फिर वापस भाग सकती है, ऊपर फिर इस लेवल को टेस्ट कर सकती है और जोन में घूम सकती है, टोटली स्टॉप लॉस हंटिंग। फिर भी दोस्तों हमने आज निफ्टी में ट्रेड किया क्योंकि बैंक निफ्टी में तो कुछ था ही नहीं। निफ्टी में हमने, जैसा कि मैंने सुबह क्लियरली बोला था सुबह के व्यू में कि मार्केट में एकदम से बुलिश नहीं होंगे, थोड़ा सा नीचे आके फिर सपोर्ट से वापस निकलेगी तब हम जाने की कोशिश करेंगे कॉल साइड। और हमको तीस पैंतीस पॉइंट यानी कि बैंक निफ्टी के अगर उसको कैलकुलेट करोगे तो हमको साठ सत्तर पॉइंट निफ्टी में भी मिले, बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ मुझे। ज़्यादा ट्रेड मैंने की नहीं क्योंकि आज ज़्यादा ट्रेड करने की मार्केट थी ही नहीं। ऐसी मार्केट में भी हमने जब निफ्टी के तीस पैंतीस पॉइंट निकाल लिए तो क्या जरूरत है भाई ओवर ट्रेड करके लॉस करने की। तो जिसने जिसने दोस्तों एनालिसिस को एंजॉय किया, कुछ सीखने को मिला, लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं, इससे मेरा हौसला बढ़ता है। चलिए कल का डिस्कशन कर लेते हैं। ज़्यादा कुछ दोस्तों कल का डिस्कशन है नहीं क्योंकि जहां पे मार्केट कल बंद हुई थी उसी के आसपास आज मार्केट ने आज भी बंद हुई है। तो क्या है डिस्कशन का, कल वाला सिनेरियो रहेगा, लेकिन थोड़ा सा ना सेलिंग एरिया चेंज हो गया है। क्लोजिंग आई है चालीस हजार छह सौ तिहत्तर, ठीक है। अगर दोस्तों बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, यही हमारा जो डॉट डॉट वाली लाइन है यही हमारी एक्टिव रहेगी। फ्लैट ओपन हुई चालीस हजार आठ सौ अस्सी नब्बे के ऊपर निकल के अगर हल्का सा प्राइस सेक्शन बनाती है तो पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, इकतालीस हजार दो सौ एक सौ अस्सी का हमारा टारगेट हो जाएगा। हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। एक चीज दोस्तों याद रखिएगा, फ्रेश सेलिंग एरिया है, एक मैं एक्यूरेट पॉइंट आपको फ्रेश सेलिंग एरिया के बता देता हूं। एक्यूरेट पॉइंट है चालीस हजार सौ से लेके चालीस हजार अस्सी नब्बे के बीच में, एक सौ अस्सी नब्बे के बीच में, यानी कि चालीस हजार सौ से चालीस हजार एक सौ अस्सी नब्बे के बीच में फ्रेश सेलिंग एरिया है, प्लस दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है। बहुत सारे लोगों के डाउट पता है क्या होंगे दोस्तों, वो सोचते हैं कि ये जो स्विंग है ये रेजिस्टेंस है, ये सेलिंग एरिया होगा। नहीं भाई, ये सेलिंग एरिया नहीं है, सेलिंग एरिया चालीस हजार सौ से लेके चालीस हजार अस्सी के बीच में है। तो इसको आप नोट कर सकते हो, अपने चार्ट में इसको मार्क कर सकते हो। अगर यहाँ पे आपको मार्केट मिलके कोई नेगेटिव कैंडल बनती है तो हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। तो कॉल साइड कब प्लानिंग करेंगे, जब डॉट वाली लाइन क्लियर हो जाएगी जो कि चालीस हजार आठ सौ अस्सी के आसपास, इसके अपसाइड अगर ब्रेक होती है तो हमको 200-300 पॉइंट अपसाइड देखने को मार्केट मिल सकती है। यहाँ से फिर हम मार्केट में वापस डाउन साइड प्लानिंग कर सकते हैं। पुट साइड दोस्तों कब जाएंगे? फ्लैट ओपन होने के बाद। फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद 40,550 के नीचे अगर निकलना शुरू करती है और जो सेफ ट्रेडर है 40,500 के नीचे जब निकलना शुरू करती है, 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और छोटा टारगेट रहेगा थोड़ा सा, 40,350 से 400 तक हमारा, यानी कि डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का हमारा अभी भी नीचे टारगेट होगा। क्योंकि दोस्तों कल भी मैंने आपको बोला था 200 पॉइंट ऊपर सेलिंग एरिया, 200 पॉइंट ऊपर बाइंग एरिया है, तो इसके, इसके अकॉर्डिंग हमको प्रॉफिट बुक करने पड़ेगा। और कल मार्केट की क्लोजिंग इधर थी, तो आज भी मार्केट की क्लोजिंग इधर ही है, तो वहीं जोन हमारे काम करेंगे, तो छोटे टारगेट हमको कल भी बुक करने पड़ सकते हैं। हाँ, अगर दोस्तों ये जोन टूट गए या फिर ओपन गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग मिल गई तो हमें थोड़े से बड़े टारगेट मिल सकते हैं। उसको हम कैसे मैनेज करेंगे, तो उसको हम कैसे अप्रोच करेंगे वो देख लेते हैं। मान लीजिए दोस्तों गैप अप ओपन हो जाती है बैंक निफ़्टी सीधा इकतालीस हज़ार सौ, इकतालीस हज़ार की रेंज में और एक नेगेटिव कैंडल बनाती है 200 दिन की मूविंग एवरेज के आसपास, तो 15 मिनट की कैंडल को हम मार्क करेंगे, हाई हमारा स्टॉप लॉस होगा। और जब इसके नीचे मार्केट निकलना शुरू करेगी, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाएगी, तो हमको स्पेस मिल जाएगा, थोड़ा सा बड़ा टारगेट मिल जाएगा, यानी कि 300-400 पॉइंट मार्केट डाउन साइड आ सकती है। कैंडल का हाई स्टॉप लॉस डाल के 300-400 पॉइंट के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं गैप अप ओपनिंग में। अगर दोस्तों गैप अप ओपन होके 41,200 के ऊपर निकल जाती है इस तरीके से प्राइस एक्शन बना के, तो ही हम कॉल साइड जाएंगे, इसके अलावा कॉल साइड हम नहीं जाने वाले हैं। और तब भी हम कॉल साइड केवल 41,500 के टारगेट के लिए ही जाएंगे, जो कि काफ़ी मुश्किल लग रहा है क्योंकि मुझे मार्केट कल गैप डाउन ओपन हो सकती है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट काफ़ी नेगेटिव चल रही है। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होगी तो क्या करेंगे? मान लीजिए हमारी इस बाइंग एरिया में ओपन होती है इकतालीस हज़ार, चालीस हज़ार दो सौ से तीन सौ के बीच में अगर ओपन हो रही है और पहली कैंडल अगर पॉजिटिव बना देती है तो हम उस कैंडल का हाई ब्रेक होके अगर हल्का सा रिटेस्ट हो रहा है तो हम छोटे टारगेट के लिए कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं उस कैंडल का लो स्टॉप लॉस डाल के। लेकिन दोस्तों एक चीज याद रखना, अगर गैप डाउन ओपन होके इकतालीस सॉरी चालीस हज़ार दो सौ का या फिर 350 का लेवल नीचे की साइड टूट जाता है, गैप डाउन ओपन हुई, ये लेवल टूटा नीचे की साइड, तो दिन का हाई हमारा स्टॉप लॉस होगा और चालीस हज़ार हमारा टारगेट हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और इसके भी नीचे निकलती है तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट दे दूंगा नेक्स्ट बाइंग और सेलिंग एरिया क्या है, क्योंकि अभी फिलहाल मार्केट इसके बीच में, तो यही हमारे जो नियर जो non tested buying selling area है फिलहाल तो हमारे यही है। अगर इसके बीच में दोस्तों ओपन हुई, मान लीजिए इस डॉट लाइन के आसपास बैंक निफ़्टी ओपन हो रही है, तो हम वेट करेंगे कब हमारे जोन में आए, इस सेलिंग एरिया में आए तो नेगेटिव कैंडल बनाते हैं, हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे। या फिर इस बाइंग रेंज में आए, यहाँ पे कोई पॉजिटिव कैंडल बनती है तो हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे, जैसे कि आज हमने निफ़्टी में किया था। ऐसा ही सेम टू सेम अगर इसके बीच में ओपन होती है तो हम वेट करेंगे कब नीचे जाके बाइंग एरिया के आसपास या बाइंग एरिया के नीचे के साइड में अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बनती है तो रिकवरी, और अगर ऊपर जाती है और जहां पे आज क्लोजिंग आई है या फिर जो इकतालीस चालीस हज़ार छः सौ का लेवल है यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बनाती है तो हम डाउन साइड प्लानिंग करेंगे। ये जो नेगेटिव पॉजिटिव कैंडल है दोस्तों आपको इस टाइप से दिख जाएंगी, जैसे कल भी दिखा होगा, आज भी मार्केट टॉप पे जाती है, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करती है और डोजी डोजी टाइप कैंडल बनाती है और फिर उस डोजी टाइप की तीनों चारों कैंडल को अगर डाउन साइड ब्रेक कर देती है तो उसको नेगेटिव कैंडल ही माना जाता है, क्योंकि ये 15-15 मिनट की कैंडल होती है। इनको अगर आप 45 मिनट में कर लोगे तो ये चार कैंडल एक हो जाएंगी, और इस टाइप की बन जाएगी। तो बात समझ रहे हो, ये थोड़ा सा डीप कॉन्सेप्ट है दोस्तों। हालांकि ये कोर्स में थोड़ा सा जल्दी सिखाया जाता है क्योंकि वहाँ पर हम स्टेप टू स्टेप चलते हैं, और ये तो बिल्कुल बेसिक चीज़ है, लेकिन इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा यूट्यूब पे, उस चीज़ की आप चिंता ना कीजिए। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं दोस्तों। बैंक निफ्टी का हर सिनेरियो हमारा हो गया। निफ्टी में जो बाइंग है वहीं राउंड लेवल पे ट्रेड करेंगे भाई निफ्टी में। और क्लियरली हमारा क्या था, मार्केट ओपन हुई सुबह के व्यू में, मैं आपको दिखा देता हूँ सुबह का व्यू क्या था। ये देखिए, आज मार्केट हल्की गैप अप ओपन हो रही है, अभी तक डेटा फ्लैट प्लस नेगेटिव बना हुआ, भले ही गैप अप हो लेकिन डेटा नेगेटिव बना हुआ था, यानी खुलते ही पॉजिटिव ना बने। अगर मार्केट ओपन होगा थोड़ा सा डाउन साइड अगर फिर फिर वापस दिन के हाई को तोड़ती है तो तभी हम बुलिश होने की सोचें। लेकिन मैंने क्या किया, जैसे ही market down side I, gap up open हो गई, ये गैप फिल थ्योरी का मैंने अप्लाई किया और गैप जैसे ही फिल हुआ हम कॉल साइड गए और हमको एक ये मूव जो सौ पॉइंट का निफ्टी का था हमने इसको कैप्चर किया, सौ या अस्सी नब्बे का था, इतना ही मिला है भाई। सारा दिन अगर आप देखोगे तो तकरीबन इसी जोन में मार्केट घूमी है जहां पे ओपन हुई थी। स्टडी कौन सी ली थी दोस्तों, स्टडी हमने ली थी, मैंने सपोर्ट लेवल, ब्रेकआउट लेवल सब मैं आपको डिटेल में बता देता हूं, इससे भी आपको दोस्तों काफ़ी हेल्प मिलती होगी। निफ्टी का ब्रेकडाउन लेवल सत्रह हज़ार आठ सौ तीस का था, देखिए कहाँ तक गई थी, सत्रह हज़ार पूरे आठ सौ तक गई थी, ठीक है। यहाँ से फिर मार्केट जो है कि एक राउंड लेवल है, मैंने आपको कल बोला था कि राउंड लेवल पे हम ट्रेड कर सकते हैं, जो कि हम आज भी करने वाले हैं। तो ये हमारी स्टडी थी पैंसठ पचहत्तर के आसपास पेपर ट्रेड करने के लिए थी भाई, ये कॉल टिप्स नहीं दी है। पेपर ट्रेड करने के लिए मैं इस टेलीग्राम चैनल पर स्टडी पोस्ट करता हूं, जिसका टारगेट हमको बस पाँच पॉइंट रह गए, सौ पॉइंट रुपए का इसका टारगेट था, लेकिन हमको पचानवे या साढ़े छियानवे तक ऐसा ही पहुंची थी ये। मैंने इसमें नब्बे पे ही प्रॉफिट बुक कर लिया था। ये दोस्तों जो टेलीग्राम ग्रुप है इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, सौ परसेंट फ्री है, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कॉमेंट में भी पिन कर दूंगा। एक चीज याद रखना, अगर सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से आपको ढेरों फ्रॉड चैनल मिल जाएंगे। भाई मेरे नाम से किसी को पैसे ना दें, ठीक है, कॉल टिप्स के लिए। ये जो ओरिजिनल चैनल की पहचान ये है कि हर पोस्ट पर आपको चालीस हजार पचास हजार व्यूज मिलेंगे, यानी कि एक्टिव मेंबर है। उन लोगों की भले ही हमसे ज्यादा सब्सक्राइबर हो, लेकिन उनके एक्टिव सब्सक्राइबर नहीं है, फ्रॉड सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, उनकी पोस्ट पर व्यूज नहीं मिलेंगे। तो जांच परख के लिंक से ही चैनल को ज्वाइन करें, ओरिजिनल चैनल तभी मिलेगा आपको। और मेरे नाम से किसी को कॉल टिप्स के पैसे ना दें। मेरा ना कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप नंबर है, ना ही मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना ही मेरा कोई ईयरली वीकली मंथली प्लान, ना ही मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। तो कॉल टिप्स के लिए अगर मेरे नाम को बोले कि पैसे दूंगा, Market Yaatra से हूँ, मेरा फोटो लगा लेते हैं डीपी पर हर जगह पर, पैसे मत देना भाई मेरे नाम से कॉल टिप्स के किसी को भी। कोर्स की डिटेल आपको चैनल पर मिल जाएगी, जो कि अभी शुरू नहीं होने वाला, मार्च मिड में शुरू होगा। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं। क्लोजिंग आई है दोस्तों सत्रह हज़ार आठ सौ छब्बीस के आसपास, वहीं राउंड लेवल पे हम ट्रेड करेंगे, लेकिन थोड़ा सा खतरा है सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर के आसपास एक बाइंग एरिया है। जो रिस्की ट्रेडर हैं वो तो रिस्क ले सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा भाई निफ्टी को इग्नोर कर दूंगा। अगर ऐसा हुआ तो यहाँ पे अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बनती दिखाई दी तो मैं निकल जाऊंगा। लेकिन प्लानिंग जो ऑप्शन चैन के अनुसार वो क्या है, फ्लैट ओपन हो और 17,800 का लेवल अगर ब्रेक होता है और हल्का सा रिटेस्ट हो जाता है तो 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, 17,720 का टारगेट हो जाएगा। पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। कॉल साइड कब जाना है, 17,900 और 50 और दो सौ, जो 50 और 200 दिन का मूविंग एवरेज है, जब ये अपसाइड ब्रेक हो जाएगी तभी कॉल साइड की प्लानिंग कर सकते हो। और ये एवरेज में एग्जैक्ट पॉइंट अगर आपको बताऊं तो है भाई सेलिंग एरिया है निफ्टी में 17,915 से ले 17,900 से लेके 17,915 के बीच में ये सेलिंग एरिया है। अगर फ्लैट ओपन हो, हल्की फुल्की गैप अप ओपन हो, 17,915-20 के ऊपर निकलती है तो फिर हम 17,975 या 18,000 के टारगेट के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम को सॉरी कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं, 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। डायरेक्ट अगर गैप अप ओपन होती है इस किसी रेंज में तो हम वेट करेंगे, यहाँ पर कोई नेगेटिव कैंडल बनती है तो हाई स्टॉप लॉस रहेगा और जैसे उसका लो ब्रेक होगा हम यहाँ के टारगेट यानी कि 100 पॉइंट के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे। गैप डाउन ओपन हो रही है और पॉजिटिव कैंडल बन रही है तो हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। अगर दिन का हाई ब्रेक होता है तो नौ तीस वाली हम स्ट्रेटेजी उसको फॉलो करेंगे, अगर बड़ा गैप अप बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती है तो। बाकी ऑप्शन चेन मैं आपको दिखाता हूँ, उसमें आपको क्लियरली हो जाएगा कि मसला क्या चल रहा है। देखिए निफ्टी का है, आपको क्या दिख रहा है, 17,900 के लेवल पे कितनी भयंकर भाई ऑप्शन सेलिंग हुई है, मतलब कॉल राइटिंग हुई है, देख रहे हो। मतलब इसके ऊपर अगर निकली निफ्टी तो ये लोग सभी ट्रैप होंगे, जैसे ही पोजीशन काटेंगे मार्केट बूम सीधा 18,000 तक झटके में जा सकती है। ठीक है, अगर ये लोग ट्रैप होते दिखे यानी कि 17,900 के ऊपर टिकती दिखी मार्केट तो कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं 18,000 के टारगेट के लिए। 800 के 800 पे है दोस्तों सबसे ज़्यादा तेजी वालों के, यानी कि कॉल पुट राइटर की। अगर 800 के नीचे निकलती है तो फिर 720 700 के टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं। दूसरा जो सपोर्ट लेवल होगा वो 700 का होगा अगर 800 के नीचे निकलना शुरू करती है। इसके बीच में 17,800 से 900 के बीच में ट्रेडिंग थोड़ा सा अवॉइड करना दोस्तों, क्योंकि मार्केट फंसी हुई है। अगर एग्जैक्ट लेवल पर अगर आप देखोगे 17,850 पे तो 36,000 50,000 कुछ भी नहीं है, राउंड लेवल पे ही हम ट्रेड करेंगे निफ्टी में, उसी वहीं सेफ होगा। और अगर बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती है तो रिकवरी के भी चांस हैं भाई, फिर अगर पॉजिटिव कैंडल नीचे सपोर्ट पर बनती है तो। बाकी मैं कुछ पीसीआर डेटा चेंज होता है और कुछ अच्छी सी स्टडी बनती है तो मैं पोस्ट कर दूंगा टेलीग्राम पे, don't worry. Bank Nifty का देखिए भाई, वहीं कल वाला मसला है, राउंड लेवल पे है, 40,500 पे ज़बरदस्त सपोर्ट है, बाइंग एरिया है, और 41,000 पे ज़बरदस्त सेलिंग एरिया यानी कि रेजिस्टेंस है। 41,000 के आसपास कोई नेगेटिव कैंडल बनती है तो डाउन साइड आ सकती है, 41,500 के आसपास कोई पॉजिटिव कैंडल बनती है तो फिर मार्केट रिकवरी कर सकती है। चालीस पाँच सौ के नीचे निकली तो इकतालीस सौ, इकतालीस दो सौ ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं डाउन साइड, क्योंकि ये लोग ट्रैप हो जाएंगे। और, और दूसरा इकतालीस हज़ार के ऊपर निकली तो फिर ये लोग ट्रैप हो जाएंगे, जो कि काफ़ी मुश्किल लग रहा है भाई, क्योंकि इधर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा कॉल राइट हुई है, लेकिन इधर इतनी ज़्यादा डाउन साइड हुई नहीं है, पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार, इकहत्तर हज़ार ऐसे है। लेकिन यहाँ पे देखोगे मंदी वालों की तरफ एक लाख छः, एक चौरासी, एक बानवे, ये संकेत क्या है कि लोग मार्केट में थोड़े से बियरिश हैं, मार्केट डाउन साइड जा सकती है। तो ये लेवल थे दोस्तों निफ्टी बैंकनिफ्टी के। आ, कैसे लगी आपको वीडियो मुझे लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अगर आप इस चैनल पर दोस्तों नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी, जय हिंद। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। Thank you so much दोस्तों।